नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Poor Movie Goer पे। दोस्तों अभी अभी मैंने Amazon Prime की लेटेस्ट मलयालम मूवी होम देखकर ख़त्म किया। यहाँ पर जो कहानी है फिल्म की, दो घंटे बयालीस मिनट की ये फिल्म है और ये फिल्म की कहानी और इस फिल्म के किरदार सीधे आपके दिल तक पहुंचते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करें फिल्म के राइटर और डायरेक्टर के बारे में, तो दोस्तों इस फिल्म को डायरेक्ट और राइट किया है रॉजिन थॉमस ने। मेन लीड कैरेक्टर यहाँ पर प्ले करते हुए नजर आते हैं इंद्रन्स, उन्हीं के साथ यहाँ पर आपको श्रीनाथ बासी भी नजर आएंगे, उनके बेटे एंटोनी का किरदार प्ले करते हुए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं कहानी से। कहानी दोस्तों यहाँ पर हमको बताई गई है एक परिवार की। फिल्म के स्टार्टिंग में ही हमको बताया जाता है कि पांच लोगों का परिवार है, जिसमें से चार लोग एक साथ रहते हैं, जिनमें सबसे बड़े दादाजी हैं। उसके बाद यहाँ पर एक मम्मी है, एक पापा हैं जो किरदार प्ले किया है इंद्रन्स ने। उसके बाद यहाँ पर एक छोटा बेटा है। उसी के साथ यहाँ पर एक बड़ा बेटा भी है जो कि घर से दो सौ बीस किलोमीटर दूर रहता है। यहाँ पर जो बड़ा बेटा है जो किरदार प्ले किया है श्रीनाथ बासी ने, तो वो एक फिल्म डायरेक्टर है जिसने पहली बार ही फिल्म बना के काफ़ी लोगों को खुश कर दिया है और करीब दो साल बीत चुके हैं और अब वो अपनी दूसरी फिल्म में काम कर रहा है। तो यहाँ पर दूसरी फिल्म में काम करने के चलते प्रोड्यूसर का काफ़ी ज़्यादा प्रेशर भी उसके ऊपर पड़ रहा है, जिसके चलते उसका प्रोड्यूसर उसे सलाह देता है कि तुम अपने घर जाओ और सात दिन के अंदर अपनी फिल्म का क्लाइमैक्स तैयार कर लो। उसके बाद इन्हें अपने फिल्म के क्लाइमैक्स को एक बहुत बड़े सुपरस्टार को सुनाना है और फिर आगे फिल्म की कहानी शुरू होगी, मतलब कि फिल्म बनना शुरू होगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर प्लॉट आपको देखने को मिलती है। और उसी के साथ साथ इस फिल्म का जो मेन लीड कैरेक्टर है जो प्ले किया है इंद्रन ने ओलिवर का, जो कि एंटोनी के पिताजी हैं, एक डायरेक्टर के पिताजी हैं। तो ये जो किरदार है बहुत ही सिंपल है, जिसके साथ आप शुरू से रिलेट करने लगते हो। बहुत ही अच्छे तरीके से इस कैरेक्टर को पेश किया गया है। यहाँ पर कुछ ऐसे सीन्स हैं जब आप इस किरदार को खुश देखते हो तब आप भी अंदर से खुश होते हो, और जब आप इस किरदार के साथ कुछ बुरा होता हुआ देखते हो, जब इस किरदार को आप दुखी देखते हो तो आप भी अंदर से दुखी फील करने लगते हो। तब दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं कि कितनी खूबसूरती के साथ और कितना रिलेटेबल तरीके से इस कैरेक्टर को पेश किया गया है, जिसके साथ हम काफ़ी अच्छे तरीके से जुड़ जाते हैं। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर मैं अगर बात करूँ कहानी जो है, तो कहानी यहाँ पर दोस्तों बेसिकली एक फैमिली की कहानी है। साथ ही साथ फिल्म की कहानी कई जगहों पर एक बाप बेटे की कहानी बन जाती है। एंटोनी और ओलिवर के बीच का जो एक रिश्ता है, वो रिश्ता किस प्रकार से है, ये आप लोग इस फिल्म में एक्सप्लोर कीजिएगा। और उस रिश्ते को देख के मैं पक्का आप लोग को बता रहा हूँ, आप लोग काफ़ी ज़्यादा रिलेट करोगे। और इस तरीके का रिश्ता आपने आजू बाजू भी देखा होगा। माँ बाप अपने बच्चों के लिए क्या कुछ नहीं करते हैं, लेकिन वही बच्चे जब बड़े हो जाते हैं तो अपने माँ बाप को उतना ज़्यादा भाव नहीं देते। काफ़ी हद तक हम सब अपने माँ बाप को ग्रांटेड ले लेते हैं कि हाँ चलो मम्मी पापा हैं, हम लोग कुछ अच्छा बुरा बोल देंगे तो क्या हो जाएगा, वो लोग कौन सा रूट के हमको छोड़ के जाने वाले हैं। ये एक चीज़ जो हम सब के मन में होती है, इसी चीज़ के चलते हम सभी कभी ना कभी अनजाने अनजाने में अपने माता पिता का दिल दुखा देते हैं। हम लोग उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते, लेकिन जाने अनजाने में हमारे द्वारा कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है जिसके चलते हमारे माता पिता का, हमारे पेरेंट्स का दिल दुख जाता है। तो ये सारी चीज़ों को इस फिल्म में काफ़ी अच्छे तरीके से बताया गया है, जो कि मुझको काफ़ी ज़्यादा रिलेटेबल लगा, काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। That's all दोस्तों, मैं इस फिल्म की तारीफ़ करते हुए नहीं थकने वाला। पता नहीं आज का ये वीडियो कितना लंबा हो जाएगा। सो बात करें कुछ और पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में, तो यहाँ पर मैं तारीफ़ करना चाहूँगा म्यूज़िक का, बीजीएम का भी यहाँ पर तारीफ़ होना चाहिए। स्पेशली सेकंड हाफ में यहाँ पर एक स्टोरी आपको सुनने को मिलती है, उस कहानी के दौरान आपको जो बीजीएम सुनने को मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा मुझको पसंद आया। म्यूज़िक इस फिल्म का अच्छा है। साथ ही साथ यहाँ पर जो सिनेमाटोग्राफी है, हर मलयालम फिल्म की सिनेमाटोग्राफी अच्छी होती है, अब तो मुझको ऐसा यकीन हो गया है। मतलब कि यार अभी तक मैंने जितनी भी मलयालम फिल्म देखी, हर फिल्म की सिनेमाटोग्राफी अच्छी होती है, अच्छा कैमरा वर्क भी देखने को मिलता है। तो इस फिल्म की भी जो सिनेमाटोग्राफी है अच्छी है। कई सारे यहाँ पर ऐसे शॉट्स आपको देखने को मिलते हैं जो कि आपके आँखों को काफ़ी हद तक प्लेजर पहुँचाने में कामयाब होते हैं। That's all दोस्तों, यहाँ पर मैंने सिनेमाटोग्राफी की तारीफ़ कर दी। साथ ही साथ दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा कि फिल्म की जो कहानी है काफ़ी ज़्यादा रिलेटेबल है। कैरेक्टर्स यहाँ पर आपको जो देखने को मिलते हैं काफ़ी ज़्यादा रिलेटेबल हैं। फिल्म के स्टार्टिंग से ही आपको जो सीन्स देखने को मिलते हैं, छोटा बेटा सो के उठता है, ऊपर सीढ़ी से जाना पड़ता है ऊपर उसके कमरे में, और वहीं से वो अपनी माँ को आवाज़ देता है। माँ वहाँ पर जाती है और सिर्फ वहाँ पर जाने के बाद वो कहता है पंखा ऑफ कर दो। तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं, ऐसी चीज़ें मैं अभी पहले किया करता था, लेकिन आजकल नहीं करता क्योंकि मेरी माता जी थोड़ी ज़्यादा बूढ़ी हो गई हैं। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पर और भी कई सारे ऐसे चीज़ आपको देखने को मिलते हैं इस फिल्म में जो कि आपको पूरी तरीके से रिलेटेबल लगेंगे। और साथ ही साथ मैं कहना चाहूँगा कि स्क्रीन प्ले भी फिल्म का काफ़ी अच्छा है। फिल्म कहीं पर भी आपको बोर नहीं करती, कहानी बहुत ही सही तरीके से आगे बढ़ती है। इमोशनल एलिमेंट्स यहाँ पर डाले गए हैं, कई सारे यहाँ पर इमोशनल सीन्स आते हैं जहाँ पर हाई ड्रामा नहीं किया गया है, बहुत ही सिंपल वे में आपको बस एक सिचुएशन बता दिया गया है जिसके साथ आप रिलेट करके खुद इमोशनल हो जाओगे। और साथ ही साथ कुछ ऐसे भी सिचुएशन यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं जिनके साथ रिलेट करके आपको थोड़ी बहुत हंसी आएगी, आपके चेहरे पर एक स्माइल आ जाएगी। और साथ ही साथ कहीं-कहीं पर यहाँ पर कॉमेडी एलिमेंट्स भी आपको देखने को मिलते हैं जो आपको हंसाने में, गुदगुदाने में कामयाब होते हैं। तो कुल मिला जुला कर दोस्तों ये फिल्म मुझे काफ़ी हद तक पसंद आई। पिछले हफ्ते Amazonprime पर हम सभी ने कुर्थी देखी थी जिसका कंटेंट बहुत ही भारी था, मतलब कि एक ऐसा सब्जेक्ट उस फिल्म में डिस्कस हो रहा था जिसके बारे में हर कोई बात नहीं करना चाहता। कुर्थी भी एक बहुत ही ज़बरदस्त फिल्म है, उसका रिव्यू हमने किया है, आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो। लेकिन दोस्तों इस हफ्ते जो ये एक हल्का फुल्का कंटेंट हमको देखने को मिला, एक परिवार की जो कहानी हमको देखने को मिली, वो पूरी तरीके से दिल को छूने में कामयाब होती है। यहाँ पर मैं तारीफ़ करना चाहूँगा इंद्रन का। यार ये जो किरदार है ना, इतना मतलब प्यारा किरदार, मतलब कि दूध से नहाया हुआ, जो बोलते हैं ना दूध का धुला, फाइनली मैंने किसी को देखा जो कि दूध का धुला है। इतना बड़ा उसने काम किया होता है, लेकिन फिर भी वो एंड में बोलता है मत बताओ। तो ये जो चीज़ है ना, ये चीज़ यार मेरे दिल को छू लिया पूरा। मतलब यार इतने महान लोग कहाँ मिलते हैं यार, सही बता रहा हूँ यार, इतने महान लोग मैंने आज तक नहीं देखे। यहाँ पर हम लोग किसी का छोटा सा भी हेल्प करते हैं ना तो उसको जब देखेंगे तब बोलेंगे याद है मैंने तेरा हेल्प किया था। और यहाँ पर इंद्रन जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं ओलिवर का, उसने इतना बड़ा काम किया, इतना बड़ा हेल्प किया, लेकिन वो एंड में जब रिवील होता है तब वो बोलता है कोई ज़रूरत नहीं, मतलब बताने का, अपने इशारे से अपने बेटे को बोलता है। मेरे यार रोंगटे खड़े हो जा रहे हैं यार। तो ये ये सारी चीज़ें दोस्तों ना इस फिल्म की मुझको काफ़ी कमाल लगी। ओलिवर जैसा कैरेक्टर काफ़ी दिनों के बाद स्क्रीन पर देखने को मिला, नहीं तो अभी हाल ही में जितनी भी फिल्में आ रही थी हमको सिर्फ ग्रे कैरेक्टर देखने को मिल रहे थे। लेकिन फाइनली ओलिवर जैसे कैरेक्टर को इस फिल्म में देखने के बाद मैं पूरी तरीके से यार खुश हो गया। मतलब कि यार ऐसा लग रहा है ना कि हाँ बाहर निकलूंगा घर से ना तो हर कोई जो मिलेगा वो अच्छा इंसान ही मिलेगा, इस टाइप का मुझको अंदर से फील हो रहा है। मतलब कि यार बोलते हैं ना कि मूवीज़ जो है हमारी थॉट्स को चेंज करने में एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो दोस्तों ये जो कैरेक्टर मैंने देखा ओलिवर का, इस कैरेक्टर ने यार काफ़ी कुछ एक गहरा असर छोड़ दिया यार दिमाग पे और दिल में, और पूरी तरीके से इस फिल्म ने मेरे दिल को छुआ। That's why अब मैं अगर बात करूँ रेटिंग के बारे में तो मैं इस फिल्म को 4.5 आउट ऑफ 5 स्टार देना चाहूँगा। और अगर आप लोगों ने इस फिल्म को देख लिया तो आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू आप लोग मुझको कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ अगर आप लोग हमारे चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें अगर पसंद आया तो, साथ ही साथ शेयर करें अगर पसंद आया तो, और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि मैं इसी तरीके से रिव्यूज़ आप लोग के सामने लेके आते रहता हूँ। यार लाइक प्लीज़ किया करो क्योंकि मैं सुनता हूँ कि लाइक करने से यूट्यूब हमारे वीडियोज़ को आगे पहुँचाता है। ऐसा होता है तो यार लाइक कर दो, कौन सा पैसा लगने वाला है। तो कुल मिला जुला कर दोस्तों फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।